And welcome back to your channel Exam Republic. आपका अपने चैनल Exam Republic पे एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं आपके सामने लेके आया हूं, जैसे कि मैंने आपको प्रॉमिस किया था, Prelims Aces series जो है हमारी, उसमें places in news देखेंगे हम आज, जो कि लास्ट थ्री और फोर मंथ्स के जो कि खबरों में रहे हैं स्थान, जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑलरेडी इसके दो या तीन मैं डाल चुका हूँ places in news वाले के, जो कि दिस जो दो हज़ार बाईस का साल है इसके जो रिलेटेड जो है। और आज हम जानेंगे लास्ट थ्री और फोर मंथ्स में जो जो प्लेसेस रहे हैं न्यूज के अंदर, ठीक है। तो इसके अंदर हम जानेंगे कि वर्ल्ड की सेफेस्ट सिटी कौन सी है, मोस्ट लिवेबल सिटी कौन सी है, प्ले पॉल्यूटेड सिटी कौन सी है वर्ल्ड की, ठीक है। और जो वेरियस समिट्स हुए थे, जैसे जी जी सेवन समिट हो गया, ब्रिक्स समिट हो गया, ऐसे ही तीन चार समिट हम जानेंगे कि कहाँ कहाँ हुए थे, उनकी थीम क्या थी, ठीक है। Districts and villages of India जो कि न्यूज में रहे हैं उनके बारे में जानेंगे। ग्रीन एनर्जी से रिलेटेड कुछ न्यूज आई थी, उनसे रिलेटेड कौन कौन से स्थान हैं जो कि आपके न्यूज में, वो देखेंगे। और कुछ साइंस और डिफेंस से रिलेटेड भी इंपॉर्टेंट प्लेसेस जो न्यूज में रहे हैं लास्ट थ्री और फोर मंथ्स में, वो हम इसमें कवर करने वाले हैं। तो दोस्तों हमेशा की तरह मैं यही कहूंगा आपको वीडियो अंत तक देख लेना। अगर वीडियो आपको पसंद आए तभी चैनल को सब्सक्राइब करना, नहीं तो कोई बात नहीं। और यदि आप ऑलरेडी हमारे सब्सक्राइबर हैं तो एक लाइक तो जरूर कर देना, इस एक्चुअल रिवॉर्ड, क्योंकि हमारा वही होता है इतनी आपके साथ मेहनत करने का। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं हम आज का ये वीडियो, जिसमें कि हम Prelims Aces series, जो कि हमारी फ्लैगशिप सीरीज है, हम सबसे इंपॉर्टेंट सीरीज है हमारे लिए current affairs की, उसमें हम कवर करेंगे places in news. तो आइए शुरू करते हैं हम दोस्तों। तो पहला देख लेते हैं हम इसके अंदर कौन सा प्लेस इंपॉर्टेंट रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों जिम्बाब्वे। तो ये तो दोस्तों बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट अभी रहा है, रिसेंटली न्यूज में रहा है कंट्री, क्योंकि इन्होंने जो उनकी क्रिकेट टीम थी उन्होंने पाकिस्तान को हरा दिया और एक बहुत बड़ा अपसेट किया था। तो खैर हम उसके अंदर नहीं जाएंगे ज्यादा, क्योंकि जिम्बाब्वे न्यूज में था तो मैंने सोचा जिम्बाब्वे से ही स्टार्ट करते हैं। तो जिम्बाब्वे क्यों न्यूज में रहा है वो देख लेते हैं हम। तो जिसके आप पिक्चर में देख रहे हैं ये गोल्ड कॉइन है। तो जिम्बाब्वे ने गोल्ड कॉइन को लीगल टेंडर का दर्जा दे दिया है, ठीक है। तो क्योंकि गोल्ड कॉइन्स जो है ये गोल्ड स्टैंडर्ड जो पहले यूज होते थे अब नहीं होते, अब करेंसीज ही यूज होती हैं जनरली कंट्रीज में। बट क्योंकि जो जिम्बाब्वे की करेंसी है वो बहुत ज्यादा डिप्रिशिएट हो गई थी, वहां इन्फ्लेशन बहुत ज्यादा हो गई थी, हाइपर इन्फ्लेशन में चली गई थी जिम्बाब्वे की इकोनॉमी, तो उसको कंट्रोल करने के लिए और करेंसी को कंट्रोल करने के लिए ये गोल्ड कॉइन को इंट्रोड्यूस किया गया है, ठीक है। तो बेसिकली क्या है, वहां पे जिम्बाब्वे में अब डॉलर ही ज्यादा चलता था, तो लोग ज्यादा से ज्यादा डॉलर की होर्डिंग करने लगे थे। उससे क्या होता कि जो जिम्बाब्वे की अपनी करेंसी थी वो और ज्यादा डेप्रिशिएट होने लगी थी। तो उसको कॉम्बैट करने के लिए जो वहां का सेंट्रल बैंक है वो गोल्ड कॉइन इशू करेगा और इसको की जैसे कि, कि आप यूज कर सकते हैं किसी भी शॉप के अंदर as a legal tender. Legal tender क्या होता है कि इसको कोई भी दुकानदार या शॉपकीपर आपको मना नहीं कर सकता यूज करने से उस कंट्री के अंदर। तो गोल्ड कॉइन को जिम्बाब्वे ने लीगल टेंडर का दर्जा दे दिया था और इसका नाम क्या था, मोसाई ओतुनिया। इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, कंट्री का नाम ही पूछेंगे जिसका कि मतलब होता है उनकी लैंग्वेज में विक्टोरिया फॉल्स, ठीक है। और इसको लिक्विड एसेट का स्टेटस है, यानी कि कहीं भी आप इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है। इसके बदले आपको डॉलर्स भी मिल जाएंगे आसानी से। तो लिक्विड एसेट्स है, इसमें आपको पैसे अगर आप खरीदते हैं तो खराब नहीं होंगे, आपके ब्लॉक नहीं हो जाएंगे, ठीक है। कूनो नेशनल पार्क, ये तो बहुत ही ज्यादा न्यूज में रहा था, ठीक है, तो ये आप फोटो से जानेंगे कि क्यों न्यूज में रहा है। तो कूनो नेशनल पार्क जो मध्य प्रदेश का एक नेशनल पार्क है, इसके अंदर चीतास को इंट्रोड्यूस किया गया था आफ्टर 70 ईयर, 70 साल बाद चीतास को इंट्रोड्यूस किया गया था। इंडिया से ये विलुप्त हो गए थे, ठीक है, तो इनको दोबारा रीइंट्रोड्यूस किया गया। कूनो नेशनल पार्क मोदी जी ने किया था, ये आपने देखा होगा न्यूज में। तो अभी 8 चीता आए हैं वहां से, और ये कहाँ से आए हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है। नामीबिया जो है कंट्री, साउथ अफ्रीका के बॉर्डरिंग कंट्री है ये, ठीक है। तो नामीबिया जो है वहां से इनको लाया गया अंदर प्रोजेक्ट चीता, ठीक है। तो 8 आए हैं अभी, और आएंगे आने वाले टाइम में, इनको पहले देखेंगे, इनको मॉनिटर करेंगे आने वाले कुछ महीनों में कि ये सर्वाइव कर पाते हैं कि नहीं, ठीक है। तो कूनो नेशनल पार्क इंपॉर्टेंट है, पूछ सकते हैं कहाँ पे, तो ये है मध्य प्रदेश के अंदर, और इनको चीतोस को कहाँ से लाया गया है, नामीबिया से, और इनकी कैपिटल है नामीबिया की विंडहोक, ठीक है, अफ्रीका की ये कंट्री है। Safest city on the world, तो अगर आप कहीं देखेंगे आ, किसी बुक बुक में तो या गूगल करेंगे तो आपको इसका आंसर मिलेगा safest city in the world है अबू धाबी। लेकिन दोस्तों ये रिसेंटली बता रहा हूं मैं आपको, सितंबर 2022 का ये अपडेट हुआ है, क्योंकि जो ये इंडेक्स लाती है Numbeo dot com safety index जो है सिटीज को रैंक करता है अकॉर्डिंग टू their safety, तो उसके अंदर अबू धाबी अब सेकंड स्थान पे चला गया है और फर्स्ट पोजीशन पे रहा है फुजारिया, जो कि एक यूएई की ही एक सिटी है। तो फुजारिया जो है यूएई में वर्ल्ड सेफेस्ट सिटी है एज ऑफ अगस्त 2020, ठीक है। तो अबू धाबी मत करना, वो सेकंड प्लेस पे चला गया है। Most polluted city in the world, तो फोटो में देख के पहचान ही गए होंगे, तो दिल्ली को रैंक किया गया है most polluted city in the world according to a report air quality and health in cities. ये 7000 वर्ल्ड की सिटीज को रैंक करते हैं, उनका पोल्यूशन लेवल्स को मॉनिटर करते हैं और उसके बेसिस पे ये रैंकिंग निकालते हैं। यूएस बेस्ड एक इंस्टीट्यूट है हेल्थ इफेक्ट इंस्टीट्यूट, तो इनके हिसाब से दिल्ली जो है वो वर्ल्ड की मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी हो गई है। मोस्ट लिवेबल सिटी, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, वर्ल्ड की मोस्ट लिवेबल सिटी कौन सी है, जो रहने योग्य सिटी कौन सी है। तो वियना जो है ऑस्ट्रिया की जो राजधानी है वो वर्ल्ड की मोस्ट लिवेबल सिटी है अकॉर्डिंग टू इंडेक्स या ranking by economic intelligence unit. तो वेरी इंपॉर्टेंट, ये भी पूछ लेते हैं कि जो ये मोस्ट लिवेबल सिटी है ये कौन सी जो संस्था है वो इस रैंकिंग को रिलीज करता है। तो ये आपको याद रखना है, इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट, और इसकी जो रैंकिंग वन जो है वो है वियना, ठीक है। और कोपनहेगन डेनमार्क और ज्यूरिख स्विट्जरलैंड सेकंड और थर्ड प्लेस पे रही इस रैंकिंग में। टाइम ग्रेटेस्ट प्लेसेस ऑफ 2022, ठीक है, तो टाइम मैगजीन आपको पता ही है, बहुत लिस्ट निकालते रहते हैं। तो इसके अंदर ग्रेटेस्ट प्लेसेस जो हैं, इंडिया के दो प्लेस इस लिस्ट के अंदर आए हैं 2022 वाली लिस्ट में। तो पहला है अहमदाबाद सिटी और सेकंड है स्टेट ऑफ केरला। तो केरला की पूरी स्टेट और अहमदाबाद सिटी इनको इंक्लूड किया गया। केरला को इको हॉट हॉटस्पॉट टूरिज्म में इंक्लूड किया गया है और अहमदाबाद को हायर लर्निंग के लिए। तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है कौन सी कैटेगरी में है, पर ये 50 सिटीज इन्होंने चूज की थी, उसके अंदर से दो इंडिया की हैं, एक अहमदाबाद और एक स्टेट ऑफ केरला है, ठीक है। India best aspirational district, very important. तो आपको पता ही होगा नीति आयोग की एक स्कीम है जो पिछड़े हुए डिस्ट्रिक्ट है इंडिया के, उनके अंदर सुधार लाने के लिए। तो 112 आई थिंक इसके अंदर है डिस्ट्रिक्ट जिनको की एक्स्ट्रा वो दी जाती है, इनको इंप्रूव करने के लिए एक्स्ट्रा फंडिंग दी जाती है, ठीक है। तो जो पिछड़े हुए जिले हैं उनमें, तो इसके अंदर इनकी एक रैंकिंग कराई गई थी कि किसमें सबसे ज्यादा प्रोग्रेस हुआ है। तो बेस्ट एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट जिसमें सबसे ज्यादा प्रोग्रेस हुआ है वो है हरिद्वार को डिक्लेयर किया गया है, ठीक है। और ये जैसे कि मैंने कहा नीति आयोग इसको करता है इस स्कीम को इंप्लीमेंट, तो हरिद्वार को आपको टिक करना होगा, ठीक है। हरिद्वार को इसके लिए एक प्राइस दिया जाएगा, अप्रोक्सीमेटली थ्री करोड़ रुपीस का एडिशनल एलोकेशन दी जाएगी वहां के अंदर इंप्रूवमेंट लाने के लिए, ठीक है। और ये डिस्ट्रिक्ट की जिम्मेवारी पीयूष गोयल जी ने ली है, जो कि हमारे union minister of commerce and industries हैं, और वो उनको इस जिले के अंदर इंप्रूवमेंट लाने के लिए दी गई है स्कीम के अंडर जिम्मेवारी, ठीक है। India first functionally literate village, Bharat का पहला कार्यात्मक रूप से साक्षर गांव, ठीक है। तो एमपी का जो है मध्य प्रदेश का मांडला जो विलेज है वो बन गया है भारत का पहला कार्यात्मक रूप से साक्षर जिला, ठीक है। तो अब इसका मतलब क्या है, जब कोई जिले के अंदर या किसी विलेज की बात हो रही है तो विलेज के अंदर जब सारे के सारे लोग अपना नाम लिख सकें, अपने नाम को पढ़ सकें, ठीक है, और काउंट और रीड कर सकें हिंदी के अंदर, तो इसको माना जाता है फंक्शनली लिटरेट, ठीक है। तो हिंदी के अंदर होना चाहिए और अपना नाम पढ़ सकें, ठीक है, और काउंट कर सकें और रीड कर सकें। तो इसके बेसिस पे जो मांडला विलेज के सारे निवासी हैं वो फंक्शनली लिटरेट घोषित किए गए हैं एमपी के। तो इंडिया का ये पहला विलेज बन गया है। एससीओ समिट 2022, तो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये, ये आपको पता ही होगा, आपको मैं बहुत बार बता भी चुका हूं इसके बारे में। तो इसका एक समिट कराया गया था 2012, 2022 में। तो ये जो है ट्वेंटी सेकेंड समिट है एससीओ का, और इसको कराया गया था समरकंद उज्बेकिस्तान के अंदर, ठीक है। तो ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट एक ऑर्गेनाइजेशन है, ये चाइना ने इनिशिएट की थी रशिया के साथ मिलके। तो इसको कहा जाता है कि ये काउंटर बैलेंस टू नेटो है, तो एक तरह से इसलिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसका इस समरकंद उज्बेकिस्तान में कराया गया था, तो ये नाम याद रखना। और इंडिया जो है 2023 में, यानी कि अगले साल जब ये समिट होगा तो इसकी प्रेसिडेंसी टेक ओवर कर लेगा।
ठीक है। और ईरान को इसके अंदर फॉर्मली इसके अंदर इन्होंने अपनी एप्लीकेशन दे दी थी। ये परमानेंट मेंबर बनना चाहते हैं एससीओ के, अभी ये मेंबर नहीं है, मैंने आपको मेंबर्स रिपीट नहीं करूंगा, ऑलरेडी बहुत बार बता चुका हूं। तो ईरान की इन्होंने एप्लीकेशन को कंसिडर किया था इस बार, ठीक है। ये मेंबर्स हैं वैसे आपको आठ मेंबर्स हैं अभी, China, Russia, India, Pakistan recently join हुए थे, और पहले ये सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स जो कि रशिया का पार्ट थी डिसइंटीग्रेशन से पहले यूएसएसआर का, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, उज्बेकिस्तान और ताजिकिस्तान। तो इस बार उज्बेकिस्तान में कराया गया था समरकंद के अंदर, ठीक है, ये याद रखना। अब एससीओ की बात हो रही है तो उन्होंने एक लिस्ट निकाली थी इस साल कि first ever SCO tourism and cultural capital इन्होंने एक डिक्लेयर किया था। तो ये किस लिए, बेसिकली इस सिटी के अंदर टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए, तो ये इन्होंने नॉमिनेट किया था एक सिटी को। तो इस बारी जो सिटी है वो वाराणसी है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, केबीसी में भी पूछा गया ये, और बहुत बारी ये मतलब बहुत पेपर में भी पूछा जाएगा ये, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एससीओ जैसी जो ऑर्गेनाइजेशन है उसने इंडिया की एक सिटी को नॉमिनेट किया है टूरिज्म एंड कल्चरल कैपिटल। इनको फंडिंग मिलेगी, बहुत सारे इवेंट कराए जाएंगे, टूरिज्म को प्रमोट किया जाएगा इसके अंदर, इसलिए वाराणसी याद रखना, मोदी जी की कॉन्स्टिट्यूएंसी भी है ये, तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये टूरिज्म को जैसे मैंने कहा प्रमोट करेगा और इवेंट्स कराए जाएंगे इसके अंदर। जी सेवन समिट ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जो वर्ल्ड की जो टॉप सेवन इकोनॉमीज हैं और प्लस द यूरोपियन यूनियन इसके पार्ट हैं, तो ये जी सेवन समिट होता है हर साल। तो इस साल ये कहाँ कराया गया था, आपने लोगों में देख लिया होगा, जर्मनी के अंदर। तो ये फोर्टी एट समिट है, ये कराया गया था श्लॉस एमलाउ क्रुन बवेरियन एल्प्स जर्मनी। तो इतना ही याद रख लो, श्लॉस होता है castle, castle Elmau Bavarian Alps Germany के अंदर, इसको जर्मनी इस बारी मेजबान था इसका, ठीक है। थीम बहुत इंपॉर्टेंट, थीम जनरली पूछते ही पूछते हैं, थीम पूछ लेंगे कहाँ कराया गया था, ये डेट्स वाला तो बहुत ही मुश्किल बनाना क्वेश्चन, तभी पूछते हैं वो कि कौन सी डेट से कराया गया था, या स्टेटमेंट दे देंगे तो रॉन्ग डेट्स दे देंगे, ठीक है। तो थीम क्या थी, progress towards an equitable world, ठीक है, एक समान दुनिया की ओर प्रगति। और इससे पहले इन्होंने 2015 में इसको होस्ट किया था। ब्रिक्स समिट के बारे में जान लेते हैं, ब्रिक्स, ठीक है। तो ये 14 समिट कराया गया था। इस बारी जो चेयर थे वो चाइना थी, तो ये वर्चुअली था बेसिकली, तो ये नहीं पूछेंगे कहाँ हुआ है, लेकिन ये जो इसकी चेयर थे यानी कि जो लीड कर रहे थे इस समिट को, वो इस बारी बारी थी चाइना की, ठीक है। तो ये होस्ट इसका चाइना ही माना जाएगा। Theme important again, very important rather BRICS की, foster high quality BRICS partnership, usher in a new era for global development. तो इसमें कीवर्ड्स याद रख लो, ठीक है, उससे याद हो जाएगा new era for global development, क्योंकि अलग अलग दी जाएंगी आपको ऑप्शन में, आप मार्क कर सकते हैं। Bulk drug parks in India, ठीक है, तो भारत के बल्क ड्रग पार्क्स अनाउंस किए गए हैं, तीन जगह बनाए जाएंगे भारत के अंदर। बल्क ड्रग्स क्या होते हैं बेसिकली, जो आप दवाइयां खाते हैं उनके अंदर जो कुछ कॉमन कॉन्स्टिट्यूएंट होता है जो हर दवाई के अंदर होता है लगभग, तो वो बेस आप मान सकते हैं जिसके ऊपर कि बाकी उसके अंदर जो एफिकेसी वाले केमिकल्स हैं उनको ऐड किया जाता है। तो जो बेस है ना वो हम चाइना से इंपोर्ट करते हैं। चाइना जो है सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है वर्ल्ड में बल्क ड्रग्स का। तो इसको खत्म करने के लिए, आत्मनिर्भर बनने के लिए कि हमें चाइना से ना इंपोर्ट करना पड़े बल्क ड्रग्स को, तो सेंटर ने अप्रूव करा है, तीन जगह बनाए जाएंगे बल्क ड्रग पार्क। कहाँ पे बनाए जाएंगे? हिमाचल प्रदेश में, गुजरात में और आंध्र प्रदेश में, ठीक है। तो ये तो स्टेट होगी, अगर इजी क्वेश्चन आएगा तो स्टेट पूछेंगे, तो हिमाचल, गुजरात और आंध्रा। लेकिन अगर डिस्ट्रिक्ट पूछ लिया या विलेज पूछ लिया तो हमें थोड़ा डिटेल में जाना पड़ेगा। तो डिस्ट्रिक्ट याद कर लेना, डिस्ट्रिक्ट ऊना हिमाचल प्रदेश में, डिस्ट्रिक्ट भरूच गुजरात के अंदर, और केपीपुरम एंड खोदहडा of Thongi mandal of East Godavari district, तो ईस्ट गोदावरी डिस्ट्रिक्ट आंध्र प्रदेश। ये आप डिस्ट्रिक्ट के साथ याद करना, मैं रिकमेंड करूंगा, पूछे जा सकते हैं, ठीक है। राजपथ न्यूज में क्यों रहा? राजपथ का नाम उसको रीनेम कर दिया गया था, आपको पता ही है सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट चल रहा है हमारा, ठीक है ना, न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग्स और जो सेंट्रल सेक्रेटरीट की बिल्डिंग्स बनाई जाएंगी राजपथ के आसपास, तो उसका काम लगभग पूरा होने वाला है। तो उसलिए इनको इनॉग्रेशन से पहले जस्ट राजपथ को रीनेम कर दिया गया था कर्तव्य पथ। तो वो कहते थे कि राजपथ जो है वो कॉलोनियल माइंडसेट को दर्शाता है, ठीक है। तो जनपथ का जैसे कि आपको पता है पहले नाम क्या था, क्वींसवे, ठीक है, तो इसको रीनेम करके जनपथ कर दिया था। तो इसका नाम था किंग्सवे राजपथ का आजादी से पहले, तो इसको रीनेम करके इन्होंने सिर्फ हिंदी में इसको राजपथ कर दिया था। तो इसलिए इन्होंने कहा था कि ये कॉलोनियल माइंडसेट को दर्शाता है, इसको चेंज करना होगा, तो इसलिए इन्होंने कर्तव्य पथ रखा है इसके अंदर। तो ये नाम आप याद रखें। टोगो एंड गबॉन न्यूज में रहते हैं, ये दो अफ्रीका के देश हैं, ठीक है। तो ये क्यों न्यूज में थे? क्योंकि कॉमनवेल्थ जो आपको पता ही है, जो ब्रिटिश कॉलोनीज का एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसके अंदर ये आ गए हैं फिफ्टी फिफ्थ और फिफ्टी सिक्स कंट्री बन गए हैं, ठीक है। तो पहले चौवन कंट्री थी उस आ, में, जैसे कॉमनवेल्थ गेम कराए जाते हैं ना फॉर्मर ब्रिटिश कॉलोनीज के, वैसे एक कॉमनवेल्थ भी एक ऑर्गेनाइजेशन है प्रॉपर, तो इसमें सिर्फ ब्रिटिश कॉलोनीज होती हैं। पर ध्यान रखने वाली बात क्या है कि ये दोनों जो है फ्रेंच कॉलोनीज हैं, तो इनको इन्होंने अनुमति दे दी है, मेंबर बना लिया full time member Togo and Gabon को, ठीक है। तो इसकी एक मीटिंग हुई थी, हर साल होती है, तो रवांडा किगाली में हुई थी, और रवांडा जो थी वो लास्ट कंट्री बनी थी दो हज़ार नौ में, जो कि कॉमनवेल्थ को जिन्होंने ज्वाइन किया था। तो टोगो एंड गबॉन। जर्मनी, अब हम थोड़ी सी देखेंगे ग्रीन एनर्जी से, जैसे मैंने कहा था, तो जर्मनी में न्यूज में क्यों रहा था, तो अगर आपसे पूछा जाएगा वर्ल्ड की फर्स्ट हाइड्रोजन पावर ट्रेन कहां पे अनवील की गई है, तो ये है जर्मनी के अंदर, ठीक है। तो जर्मनी बन गया पहला देश जो कि वर्ल्ड की फर्स्ट हाइड्रोजन पावर ट्रेन जिन्होंने सक्सेसफुली विदाउट रिफ्यूलिंग इस टैंक को इन्होंने चलाई थी ग्यारह सौ पचहत्तर किलोमीटर की। तो ये बहुत ही बड़ा अचीवमेंट है, क्योंकि हाइड्रोजन एनर्जी को ना ट्रांसपोर्ट करना और यूज करना थोड़ा इंपॉर्टेंट है, अभी बहुत मुश्किल है। तो जर्मनी ने इन्होंने हासिल करी है, और एक कंपनी का नाम है एल्स्टॉम कॉर्डिया और ट्रेन का नाम है आइलैंड। तो एल्स्टॉम की ये है, बहुत फेमस कंपनी है जर्मनी की, तो आइलैंड है इस ट्रेन का नाम।
ग्रीन एनर्जी की बात हो रही है तो इसमें इंडिया में क्या न्यूज में रहा है, इंडिया की पहली डबल ट्रकर बस जो कि इलेक्ट्रिक है, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक बसेस तो दिल्ली में भी आपने देखी होंगी अगर आप दिल्ली में गए हैं या रहते हैं तो। तो डबल डेकर इलेक्ट्रिक बस पहली कहाँ पे इंडिया की हुई है, तो ये हुई है मुंबई के अंदर लॉन्च, ठीक है। तो ये याद रखना मुंबई के अंदर है ये। वैसे ही मुंबई फेमस है डबल डेकर पुरानी जो थी वहां पे। संगरूर पंजाब, तो यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे एशिया का लार्जेस्ट कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट को कमीशन किया गया है, ठीक है। तो ये एशिया का सबसे बड़ा है कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट और इसको कमीशन किया गया है Bhuttan Kalan village in Sangrur district. तो संगरूर पंजाब याद रख लीजिए डिस्ट्रिक्ट का नाम। तो ये क्या होगा, जो आप जानते हैं प्रलाली जलाते हैं किसान, तो ये उसको यूज करेगा और उसको बायोगैस में कन्वर्ट करेगा। तो ये वो जो बर्निंग, स्टबल बर्निंग होती है, उससे जो दिल्ली या नेबरिंग एनसीआर में पोल्यूशन हो जाता है, उसकी समस्या को कर्व करने के लिए कहा जा रहा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट एक स्टेप है। एरीज नैनीताल, तो ये एरीज क्या है, ये एक इंस्टीट्यूट है नैनीताल में जहां पे इंडिया का और वर्ल्ड का फर्स्ट लिक्विड मिरर टेलीस्कोप इसको इनॉग्रेट किया गया है, ठीक है। तो लिक्विड मिरर टेलीस्कोप क्या होता है, इसमें जो मिरर है ना वो मरकरी का है, ठीक है। तो इसीलिए वर्ल्ड का फर्स्ट लिक्विड मिरर टेलीस्कोप है जो कि आप पिक्चर में देख रहे हैं, और एस्ट्रोनॉमिकल पर्पसेस के लिए इसको यूज किया जाएगा। तो ये पूछा जा सकता है कि कहाँ पे इसको लॉन्च किया गया है, एरीज नैनीताल। तो एरीज क्या है, basically Aryabhatta research institute for observational sciences Nainital Uttarakhand. तो यहाँ पे इसको इनॉग्रेट किया गया। तो एक और न्यूज है डार्क स्काई रिजर्व। तो ये एक बेसिकली ऑब्जर्वेटरी है स्टार्स वगैरह को देखने, ये डार्क स्काई रिजर्व जैसे बायोस्फीयर रिजर्व होते हैं ना, यूनेस्को बायोस्फीयर रिजर्व की एक लिस्ट आती है, ठीक है, वैसे ये डार्क स्काई रिजर्व है जो कि इंपॉर्टेंट है from point of view of star gazing, यानी कि स्टार्स को देखने के लिए ये इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए ये कहाँ पे एस्टैब्लिश किया गया, इंडिया का फर्स्ट डार्क स्काई रिजर्व ये किया गया है हेनले लद्दाख के, ठीक है। तो नाम याद रखना हेनले लद्दाख, और इसको इससे क्या होगा, एस्ट्रोनॉमिकल टूरिज्म को, खगोल विज्ञान पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा। अब रिजर्व जैसे मैंने कहा, जैसे बायोस्फीयर रिजर्व होते हैं, ये डार्क स्काई रिजर्व भी एक उसी तरीके का है जहां जो कि नॉक्टर्नल मतलब रात वाली जो एनवायरनमेंट है और स्टेरी नाइट्स को देखने के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं प्लेसेस। ट्वेल्थ डिफेंस एक्सपो 2022, तो आपको पता है ग्यारह, ये पूछा बहुत बार गया था पेपर में, इलेवेंथ कहाँ कराई गई थी उस समय, ठीक है, तो ये कराई गई थी लखनऊ में, इससे पहले वाला एडिशन। तो ये UPPCS में पूछा गया था, दो तीन और पेपर में पूछा गया था, बहुत इंपॉर्टेंट हो गया था। तो इसलिए ट्वेल्थ वाला जो एडिशन है इस साल वाला वो कहाँ कराया गया है, तो देख लेते हैं, ये कराया गया है गांधीनगर गुजरात के अंदर। Very important, very important question.
ठीक है, तो ये पूछा जाएगा, ये देख लेना। इसकी थीम थी पाथ टू प्राइड, थीम भी इंपॉर्टेंट है, दो चीजें इसमें याद रखना। और इसके दौरान एक प्लेटफॉर्म था इन्वेस्ट फॉर डिफेंस, इसको इनॉग्रेट किया गया है, जिससे कि जो इंडस्ट्रियलिस्ट है ना वो गवर्नमेंट के साथ मिलकर जो डिफेंस इंडस्ट्रियल इकोसिस्टम है उसको इंप्रूव कैसे किया जाए उसके अंदर अपनी जानकारी दे सकते हैं, अपना कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। तो इन्वेस्ट फॉर डिफेंस ये एक प्लेटफॉर्म को भी लॉन्च किया गया। तीन चीजें याद रखनी है आपको इसके अंदर। ड्रोन्स इन सिविलियन स्पेस, तो इसराइल जो है फर्स्ट कंट्री बन गया वर्ल्ड की जो कि अलाउ कर रहा है ड्रोन्स इन सिविलियन स्पेस। तो ड्रोन्स को अभी बेसिकली मिलिट्री यूज के लिए जनरली यूज किया जाता था, ठीक है, तो सिविलियन एयर स्पेस के लिए इनको अलाउ कर दिया गया, तो इसराइल बनी है फर्स्ट, ठीक है। तो ये किसके लिए यूज होगा? Agriculture, environment, fight against crime, people and the economy, इन सब के लिए इनको यूज किया जाएगा। तो बस यही याद रखना कि इसराइल बन गया first country. World's first laser based weapon system, तो इसराइल की बात हो रही है तो इसराइल के आगे हम जान लेते हैं डिफेंस से रिलेटेड न्यूज है कि वर्ल्ड की जो first laser based weapon system है किसने डेवलप कर ली है, ये है इसराइल ने। तो ये क्या होगा, इसका नाम क्या है, आयरन बीम। तो एक तरह से ये लेजर की एक बीम है जिसको ये आयरन बीम कह रहे हैं, और ये जो इनकमिंग मिसाइल्स हैं या फिर होस्टाइल जो एयर सिस्टम्स हैं, रॉकेट्स हैं, मोटार्स हैं, ये अगर कोई इसराइल पे अटैक करता है तो इन लेजर सिस्टम से ये शूट करके इसको गिरा सकते हैं। तो क्वेश्चन में क्या बनता है कि वर्ल्ड का first laser based weapon system कहाँ पे, कौन सी कंट्री में डेवलप किया है, तो इसराइल, और उसका नाम क्या है, आयरन बीम। तो ये पूछ सकते हैं आयरन बीम क्या है, it is recently in news. तो आयरन बीम एक लेजर बेस्ड वेपन सिस्टम है जो कि इसराइल ने डेवलप किया। स्मृति वन पार्क, तो ये मोदी जी ने अभी रिसेंटली इनॉग्रेट किया था इसको। तो ये स्मृति वन पार्क कहाँ पे इनॉग्रेट किया गया, ये एक तरह से मेमोरियल है और ये है कच्छ गुजरात के अंदर। तो आपको पता है 2001 में एक डेवास्टेटिंग अर्थक्वेक आया था गुजरात के अंदर, कच्छ के रीजन के अंदर, तो वहां पे इसको इनॉग्रेट किया गया है एज अ मेमोरी उन लोगों को याद करते हुए जिन्होंने करेज दिखाई थी उस टाइम के अंदर, ठीक है। स्क्राइब ब्रिज 721, ठीक है, तो ये आप फोटो में क्लियर आपको दिख रहा है कि नहीं मैं जानता नहीं हूं, पर ये एक ब्रिज है, ये देख सकते हैं आप, दो प्लेसेस को कनेक्ट कर रहा है। ये वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट सस्पेंशन ब्रिज बन गया। सस्पेंशन मतलब इनके बीच में कोई पिलर नहीं है, यहाँ पे और यहाँ पे दो पिलर्स पे ये टिका हुआ है। तो वर्ल्ड का जो लॉन्गेस्ट सस्पेंशन ब्रिज है ये इनॉग्रेट किया गया है चेक रिपब्लिक के। चेक रिपब्लिक ये यूरोप की एक कंट्री है, प्राग इसकी कैपिटल है, ठीक है ना, प्राग। और इसको अब नाम चेंज करके जेकिया कर दिया गया था, आई थिंक सी साइलेंट है तो जेकिया इसको बोलते हैं कंट्री को, चेक रिपब्लिक पहले बोलते थे, ठीक है। तो चेक रिपब्लिक में इनॉग्रेट किया गया और 720 क्या है, 1 क्या है मीटर जिसकी लेंथ है, इसलिए इसका नाम रखा गया है स्काई 721, ठीक है। तो ये Guinness book of world records में इसका नाम आ गया है। पहले ये नेपाल का बैंगलुंग पर्वत फुटब्रिज जो था वो फर्स्ट पोजीशन पे था, अब ये आ गया फर्स्ट पे, ठीक है।
अब लास्ट में हम थोड़ा सा जान लेते हैं ग्यारह नई वेटलैंड्स। तो क्या है कि पचहत्तर साल ऑफ इंडिपेंडेंस में अमृत महोत्सव बना रहे हैं हम एक साल से, तो इससे अब लिंक करके उन्होंने कहा कि हमने हमारे इंडिया में पचहत्तर रामसर साइट्स हो गई हैं अब एज ऑन डेट, ठीक है। तो 75 हो गई हैं, तो 11 रिसेंटली इसके अंदर ऐड की गई हैं लिस्ट के अंदर, ठीक है, 11 इस लिस्ट के अंदर ऐड की गई हैं रिसेंटली, तो इनका टोटल अब 75 हो गया है। अब रैमसार क्या है ये मैं बार बार रिपीट अगेन नहीं करूंगा। रैमसार, मॉन्ट्रू, मॉन्ट्रू एक्स रिकॉर्ड क्या होता है, तो ये सब आप देख सकते हैं मेरी प्रीवियस वीडियोस के अंदर, रिपीट नहीं करेंगे इसके अंदर। तो 11 कौन कौन सी हैं इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। अब इसमें कुछ समझाने का है नहीं, लिस्ट है पूरी, आपको मैं लिस्ट दे दूंगा, स्क्रीनशॉट ले लेना, उसको याद करना है आपको कौन सी कौन सी स्टेट के अंदर है वो वो आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये बेसिकली पीआईबी का एक स्क्रीनशॉट है, ये सारी की सारी हैं, टम्पारा लेक, हीराकुंड रिजर्वायर, ठीक है, तो ये सारी ग्यारह हैं। अब इनका स्टेट के साथ आपको क्या याद करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे ज्यादा तीन जो है वो उड़ीसा के अंदर हुई है, स्टेट याद रखनी है, ये आप मत याद रखिए, एरिया भूल जाइए इसे, ठीक है। तो टम्पारा लेक, हीराकुंड रिजर्वायर, असूपा लेक, अनसुपा लेक, तो ये तीनों उड़ीसा के अंदर, मध्य प्रदेश में यशवंत सागर, ठीक है, ऐसे ही ये तमिलनाडु के अंदर कितनी हुई है, वन टू थ्री फोर, ठीक है, तो चार हुई हैं तमिलनाडु के अंदर और बाकी ये महाराष्ट्र। तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, ये आपसे पूछा जा सकता है ग्यारह की ग्यारह कौन सी रिसेंटली ऐड हुई है, या मैच the following में पूछा जा सकता है कि कौन सी स्टेट में कौन सी लेक है, ये वेटलैंड है ये, ठीक है। और लास्ट टॉपिक आज का भारत गौरव ट्रेन। तो एक ट्रेन चलाई गई थी, ठीक है, अर्लियर दिस ईयर, उस फर्स्ट टाइम चलाई गई थी, उसका ये सेकंड रन इन्होंने अप्रूव कर दिया। तो ये भारत गौरव ट्रेन का नाम दिया गया। ये अठारह से बीस दिन का एक टूर होता है, ठीक है, जिसके अंदर की रामायणा सर्किट यानी कि रामायण से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट सिटीज हैं उनके अंदर ये इंपॉर्टेंट प्लेसेस को आप विजिट कर सकते हैं इस ट्रेन के अंदर, ठीक है। तो आप अठारह दिन का एक पूरा लेंगे, अठारह से बीस दिन का एक पूरा पैकेज, तो उसमें आप रामायण से रिलेटेड इंपॉर्टेंट सिटीज को इस, इसमें आप दर्शन कर सकते हैं जगहों का, ठीक है। तो इसका सेकंड रन अप्रूव कर दिया गया और इस बार ये नेपाल में भी जाएगी। अब नेपाल में कौन सा इंपॉर्टेंट प्लेस है जहाँ पे ये जाने वाली है, तो जनकपुर नेपाल। अब जनकपुर क्यों इंपॉर्टेंट है आपको पता होगा, सीता जी, सीता माता से रिलेटेड है ये, ठीक है ना। तो अयोध्या टू जनकपुर इसकी फर्स्ट लेग में ये जाएगी और ये सेकंड रन होगी। और कौन कौन से प्लेसेस हैं ये, अयोध्या, जनकपुर, सीतामढ़ी, काशी, प्रयागराज, चित्रकूट। तो ये पूरा एक पैकेज होता है जिसके अंदर आपको होटल स्टेज वगैरह भी इंक्लूडेड होते हैं, ठीक है। तो इसके थ्रू आप ट्रैवल कर सकते हैं अठारह से बीस दिन। तो भारत गौरव ट्रेन इसका नाम है। और एक पूछा जा सकता है किससे रिलेटेड है, तो रामायणा सर्किट से रिलेटेड है। इसमें बुद्धिज्म दे देंगे आपको, इको दे देंगे, इकोसिस्टम सर्किट जो है, तो कोई भी सर्किट से आप बोल देंगे कौन सा सही है, तो रामायणा सर्किट से रिलेटेड है भारत गौरव ट्रेन।
तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। यहाँ तक देखा ही है तो I know कि डेफिनेटली आपको पसंद आएगा और मैं आपको ये गारंटी देता हूँ इनमें से काफी क्वेश्चंस बनेंगे आपके आने वाले एग्जाम्स के अंदर, ये डेफिनेटली आपको हेल्प करने वाला है। तो यहीं यहाँ तक वीडियो देखा ही है तो अब चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लो, एज वो एक एक्चुअल रिवॉर्ड होता है हमारा इतनी मेहनत करने का। तो दोस्तों अब मिलेंगे हम अगले वीडियो में Prelims Aces series के अंदर ही। तब तक के लिए bye bye and happy learning.